राम जोगी जटिल अकाम मन, नगन अमंगल सस स्वामी यह कह मिलही, परिहस्त असरे लखन रामचंद्र की जय। जोगी जटाधारी निष्काम हृदय नंगा और अमंगल वेश वाला ऐसा पति इसको मिलेगा, इसके हाथों में ऐसी ही रेखा पड़ी है। सुन मुनि गिरा सत्य जिय जानी, दुख दंपत ही उमा हर सानी। नारद हूँ यह भेद न जाना, उदसाई के समुझव बिलगाना। नारद की मुनि की वाणी सुनकर और उसको हृदय में सत्य जानकर पति पत्नी हिमवान और मैना को दुख हुआ और पार्वती जी प्रसन्न हुई। नारद जी ने भी इस रहस्य को नहीं जाना क्योंकि सबकी बाहरी दशा एक ही होने पर भीतरी समझ में नहीं आती, भिन्न भिन्न है। श्री राम। सकल सखी गिरजा गिर मैना, पुलक शरीर भले जल नैना। होए नम्र सादेव ऋषि भाखा, उमा सुबचन हृदय धरि राखा। सारी सखियाँ पार्वती पर्वतराज हिमवान और मैना सभी के हृदय शरीर पुलकित थे और सभी के नेत्रों में जल भरा था। देवर्षि के वचन असत्य नहीं हो सकते, यह विचार कर पार्वती जी ने उन वचनों को हृदय में धारण कर लिया। उपजो शिव पद कमल सनेहु, मिलन कठिन मन भाषण देहु। जानि को अवसर प्रीत दोराए, ओ सखी ओ छंग बैठी पुनि जाई। उन्हें शिव जी के चरणों में स्नेह उत्पन्न हो गया, परंतु मन में यह संदेह हुआ कि कि उनका मिलना बहुत कठिन है। और अवसर ठीक न जानकर उमा ने अपने प्रेम को छिपा लिया और फिर वे सखी की सखी की गोद में जाकर बैठ गईं। झूठे न होय देव ऋषि बानी, सोचहि दंपति सखी सयानी। और धरि धीर कहा गिर राओ, कहो नाथ का करे पाओ। देवर्ष की वाणी झूठ न होगी, यह विचार कर हिमवान और मैना सारी चतुर सखियाँ चिंता करने लगी। फिर हृदय में धीरज धरकर पर्वतराज ने कहा, हे नाथ, कहिए अब क्या उपाय किया जाए? कहे मुनि सहमवंत सुनो, जो विधि लिखा लिलार देव धनुज नर नाग मुनि को नाम टन हार। लखन श्री रामचंद्र की जय। मुनीश्वरों ने कहा, हे हिमवान सुनो, विधाता ने ललाट पर जो कुछ लिख दिया है उसको देवता, दानव, मनुष्य, नाग और मुनि कोई नहीं मेट सकता।
तदपि एक मैं कहूँ उपाय हो करें जो देव सहाय। जस बर मैं वरनो तम पाही, मिलही मही तस संशय नाही। तो भी एक उपाय मैं बताता हूँ, यदि देव सहायता करें तो वह सिद्ध हो सकता है। उमा को वर तो संदेश वैसा ही मिलेगा जैसा तुम्हारे सामने मैंने वर्णन किया है। जय जय बर के दोष बखाने ते तब शिव पहि मैं अनुमाने। जो विवाह शंकर सन होई, दोष गुण सम कह सब कोई। परंतु मैंने वर के जो जो दोष बतलाए हैं, मेरे अनुमान से वे सभी शिव जी में हैं। यदि शिव जी के साथ विवाह हो जाए तो दोषों को भी सब लोग गुणों के समान ही कहेंगे। जो असि सेज शयन हर करही, बुध कछु तिन कर दोष न धरही। भानु कृशानु सर्व रस रखाही, तिन कहो मंद कहत को नाही। जैसे विष्णु भगवान शेषनाग की सैया पर सोते हैं तो भी पंडित लोग उनको कोई दोष नहीं लगाते। सूर्य और अग्निदेव अच्छे बुरे सभी रस रसों का भक्षण करते हैं, परंतु उनको कोई बुरा नहीं कहता। शुभ अरु अशुभ सलिल सब बहरी, सुर सरि को अपुनीत न कही। समरथ कहु नहीं दोष गोसाई, रवि पावक सुर सरि की नाई। गंगा जी में शुभ और अशुभ सभी जल बहता है, पर कोई उन्हें अपवित्र नहीं कहता। सूर्य, अग्नि और गंगा जी भांति भी समर्थ को कुछ दोष नहीं लगता। जो अस हिस, जो अस हिस सा करही का नर, जड़ विवेक अभिमान। परही कलप भर नरक महो, जीव की समान। लखन श्री रामचंद्र की जय। यदि मूर्ख मनुष्य ज्ञान के अभिमान से इस प्रकार होड़ करते हैं तो वे कल्प भर के लिए नरक में पड़ते हैं। भला कहीं जीव भी ईश्वर के समान सर्वथा स्वतंत्र हो सकता है। सुर सरि जल कृत बारुण जाना, कबहु न संत करहि तहि पाना। सुर सरि मिले सुपावन जैसे, ईस अनी सही अंतर जैसे। गंगा जल से भी बनाई हुई मदिरा को जानकर संत लोग कभी नहीं पान करते हैं, पर वही गंगा जी में मिल जाने पर जैसी पवित्र हो जाती है, ईश्वर और जीव में भी वैसा ही भेद है।
शंभु सहज समरथ भगवान, यही विवाह सब विधि कल्याण। दुराराध पय महेशु, आशुतोष पुन किए कलेशु। शिव जी सहज ही समर्थ हैं, क्योंकि वे भगवान हैं, इसलिए इस विवाह में सब प्रकार कल्याण है। परंतु महादेव जी की आराधना बड़ी कठिन है, फिर भी क्लेश तप करने से वे बहुत जल्द संतुष्ट हो जाते हैं। जो तप करे कुमारी तुम्हारी, भावई मेट सकहि त्रिपुरारी। जदपि यद्यपि बर अनेक जग माही, यही कहीं शिव तज दूसर नाही। यदि तुम्हारी कन्या तप करे तो त्रिपुरारी महादेव जी होनहार को मिटा सकते हैं। यद्यपि संसार में वर अनेक हैं, पर इसके लिए शिव जी को छोड़कर दूसरा वर नहीं है। वरदायक प्रणतारति भंजन, कृपा सिंधु सेवक मन रंजन। इच्छत फल बिनु शिव अवराधे, लहै न कोटि जोग्य जप साधे। शिव जी वर देने वाले, शरणागतों के दुखों का नाश करने वाले, कृपा के समुद्र और सेवकों के मन को प्रसन्न करने वाले हैं। शिव जी की आराधना किए बिना करोड़ों योग और जप करने पर भी वंछित फल नहीं मिलता। अस कहे नारद सुमर हरे, गिर जहि दीन असीस। होई यही यह कल्याण अब संशय तजाओ गिरीश। लखन श्री रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय, गोसाई तुलसीदास की जय, बोल भाई सब संतन की जय।